दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि कैसे आप अपने जीवन में पा सकते हैं उस व्यक्ति को, उस महिला को या फिर उस लड़की को जिसे आप सच्चे मन से एक तरफा प्यार करते हैं। जी हाँ, कई बार ऐसा होता है कि हम किसी व्यक्ति को बहुत ज्यादा प्यार करते हैं लेकिन वो व्यक्ति हमारी तरफ देखता भी नहीं। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूं एक ऐसा ही उपाय जिसके द्वारा आप अपने जीवन में उस व्यक्ति को आकर्षित कर सकते हैं, उसे अपने लिए हमेशा के लिए पा सकते हैं। जी हाँ, तो ये उपाय क्या है, ये बेहद आसान है। दोस्तों, क्या होता है कि अगर आप किसी से सच्चे मन से प्यार करते हैं और वो व्यक्ति आपकी तरफ नहीं देखता तो आपका सारा ध्यान उसकी तरफ ही लगा रहता है। आप कोई भी कार्य अपने मन से मन लगाकर नहीं कर पाते। इसके लिए बेहद जरूरी है कि या तो आप उस व्यक्ति को पा लें या फिर उस व्यक्ति को हमेशा के लिए भुला दें। लेकिन अगर आप किसी को सच्चे मन से प्यार करते हैं तो आज मैं आपको बताऊंगी एक तरीका जो कि बहुत ही आसान है, जिसको करके आप उस व्यक्ति को अपने जीवन में ला सकते हैं हमेशा के लिए, और वो व्यक्ति भी आपसे उतना ही प्यार करेगा जितना कि आप करते हैं, क्योंकि ये एक प्रचंड वशीकरण है जो कि बहुत ही ज्यादा कारगर है। तो ये कैसे काम करता है और किस तरह से ये आपको फायदा पहुंचाएगा, आइए आपको बताते हैं। ध्यान से देखिए इस वीडियो को, क्योंकि मैं एक बहुत ही ज्यादा सिंपल और अचूक vashikaran आज आपको बताने जा रही हूँ। दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना है कि सोमवार के दिन आपको आम के सात पत्ते ले लेने हैं। आम के पेड़ से सात पत्ते तोड़कर ले आइए, उन्हें धो लीजिए अच्छे से, और सात पत्ते आपको तुलसी के पौधे में से लेने हैं। ध्यान रखिएगा ये दोनों ही खंडित ना हो, मतलब टूटे फूटे ना हो, पीले ना हो, इस तरह की उनमें पत्ते जो हैं बिल्कुल हरे पत्ते आपको लेने हैं और वो कटे फटे ना हो, टूटे हुए ना हो, इस तरह के पत्ते आप ले लीजिए। अब आपको सात पत्ते बिछा लेने हैं अपने सामने और उनके ऊपर आपको तुलसी का पत्ता रख देना है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको उस व्यक्ति को अपने मन में ध्यान करना है, उस व्यक्ति का जिस व्यक्ति को आप अपने जीवन में आकर्षित करना चाहते हैं। एक गिलास पानी ले लीजिए, पानी को आपको अपने सीधे हाथ में पकड़ लेना है। इसके बाद आपको एक मंत्र का उच्चारण करना है। बेहद आसान है वो मंत्र, मैं आपको बताती हूँ। मैंने वो मंत्र इस कागज पर ऐसे लिखा हुआ है, आप इसे देख लीजिए अच्छी तरह से। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उसके बाद आप इस मंत्र को ध्यान से आपको पढ़ना है। जी हाँ, मंत्र है ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः अमुक वश्यम कुरु स्वाहा। इस मंत्र का उच्चारण जब आप करेंगे तो आपको याद रखना है कि आपको पानी के ऊपर फूंकते जाना है। जी हाँ, जब आप मंत्र का उच्चारण कर रहे होंगे साथ ही साथ आपको पानी पर फूकना है और उसके बाद पत्तों पर आपको एक एक बूंद छिड़क भी देना है।
दोस्तों, अंत में आपको क्या करना है कि जब आपके मंत्र पूरे हो जाएं, आपको मंत्र बहुत बार नहीं पढ़ना है, सिर्फ आपको ग्यारह बार इस मंत्र का उच्चारण करना है और उसके बाद आपको आपको उस व्यक्ति की फोटो भी चाहिए होगी। जी हाँ, उस व्यक्ति की फोटो अपने सामने रख लीजिए और उसके बाद आप उसे देखते हुए, उस फोटो को देखते हुए आप गिलास में जो आपने पानी लिया है उसे आप पूरा पी जाइए। याद रखिएगा कि पानी बिल्कुल बचना नहीं चाहिए। जब आप ग्लास का पानी पिएंगे उसके अगले दिन ही आप पाएंगे कि वो लड़की, वो व्यक्ति जिसके ऊपर आपने उपाय किया है वो आपकी तरफ खिंचा चला आएगा। बस आपको अंत में करना क्या है कि वो जो आपने सात पत्ते लिए थे तुलसी के और आम के, आपको उसे ले जाना है और किसी बहते हुए जल में प्रवाहित कर देना है। जी हाँ दोस्तों, बहते हुए जल में आपको उसे प्रवाहित करना है। साथ ही साथ अगर आपके घर के आसपास बहता हुआ जल ना मिले आपको, तो आपको दूसरा उपाय आप कर सकते हैं, वो ये कि जिस पेड़ से आप आम के पत्ते तोड़ के लाए थे, आपको वहां पर एक गड्ढा खोदना है डेढ़ फुट का, और उसके बाद आपको आम के पत्ते उसमें रख के उसे दबा देना है। तुलसी के पत्ते भी साथ में ही दबाने हैं और ये आपका उपाय जो है ये हो जाएगा पूरा। इस तरह से आप उस व्यक्ति को अपने जिंदगी में पा लेंगे। दोस्तों, बस एक ही बात का ध्यान रखना है कि अच्छे मन से, शुद्ध विचारों से आपको इसे करना है और फोटो के को आपको मोड़ कर अपने पास रख लेना है। आप चाहें तो उसे अपनी अलमारी में रख सकते हैं, पर्स में रख सकते हैं और कुछ ही घंटों के अंदर अंदर आप देखेंगे कि आपके पास या तो उस व्यक्ति का कॉल आएगा या फिर आपके घर पर वो खुद ही आ जाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। इस प्रचंड वशीकरण को आप जरूर करके देखिए। अगर आपकी कोई और समस्या है, कोई और जानकारी आपको चाहिए तो आप हमारे नंबर पर कॉल करके हमसे वो जानकारी ले सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।